जब भारत में मुगलों का आक्रमण हुआ ना, और उसके बाद कौन है? ईसाई। और हमारी है ना, उन्होंने हमारी संस्कृतियों के साथ इतना ज़्यादा छेड़छाड़ किया। और इसके अलावा है ना, जो चीज़ें चल रही थी उनको इतना ज़्यादा तहस नहस करने का प्रयास किया गया, जिससे कि है ना समाज में वो लोग जो कि है ना छोटा से छोटा काम करते हैं, बड़ा से बड़ा काम करते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से विभक्त कर दिया गया, ताकि धर्मांतरण का खेल जो है वो चलता रहे और ये बेहतरीन तरीके से धर्मांतरण कर सकें। और इस जो रास्ते में है ना सबसे ज़्यादा जो बाधा बन रही थी वो थी मनुस्मृति, रियलिटी है। क्योंकि जब मनुस्मृति की बात की जाती है तो ऐसा कहा जाता है कि ये सनातनियों का सबसे बड़ा ग्रंथ है, जिसको भगवान बोले या फिर जो मनु बोले, जिन्होंने पहला जो, जो मानव के रूप में थे, जिनका अवतरण स्वयं भगवान ब्रह्मदेव से हुआ था। तो अगर इस चीज़ को है ना हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक फैलाएंगे कि मनु ने ऐसी बातें कही थी, तो लोग मान भी लेंगे। इसीलिए जो छेड़छाड़ हुआ हमारे ग्रंथों के साथ, वो सबसे बड़ा कारण धर्मांतरण ही था। और सही जो चीज़ है वो लोग देख।